एक समय की बात है, गांव के एक छोटे से लड़के का नाम रमेश था, वह बहुत ही सामान्य जीवन जी रहा था, लेकिन उसमें असीम उम्मीद और सपने थे, रमेश का सपना था कि वह एक दिन बड़ा आदमी बनेगा और अपने परिवार को खुशियों से भर देगा, लेक अपनी खाली समय में पढ़ाई करता था, तकनीक के क्षेत्र में उन्होंने अपनी प्रतिष्ठा बढ़ाने का सपना देखा, रमेश ने एक दिन गांव के सरपंच से बात की और उनकी सहायता मांगी ताकि उसे किसी सरकारी स्कूल में अध्यान करने का अवसर मिले, महनती था और इसके लिए उसने रात-रात भर पढ़ाई की, धीरे-धीरे रमेश ने अपने उच्च शिक्षा के दौरान टेकनोलोजी के क्षेत्र में माहिर हो जाने का मार्ग तै किया, वह अच्छे अंक प्राप्त करने के साथ-साथ विभिन प्रोजेक्ट्स और ताहरण युवा पीडियों के लिए स्रोध बन गया। वह युवाओं को यह सिखाता है कि सपनों को पूरा करने के लिए केवल महनत और संघर्ष की आवश्यक्ता होती है और किसी भी मुश्किल को पार किया जा सकता है। पाने के लिए आपके पास धैर्य, संघर्ष की उर्जा और सही मार्ग की पहचान होनी चाहिए। सपनों को पूरा करने के लिए आपको कभी भी हार नहीं माननी चाहिए। युवा पीडियों के लिए यह कहानी एक प्रेड़ना है कि आपके पास कितनी भी साधनाएं क्यों के सपनों में है याद रखें कोई भी सपना बड़ा नहीं होता और आपकी मेहनत और संघर्ष सपनों को हकीकत में बदल सकते हैं